Hello everybody, what's up, this is Radhika and welcome to beled.in. So guys, यहाँ पर हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जो कि है आपका Optional Subject को लेकर। अभी जो UPTET और CTET के यहाँ पर फॉर्म्स फिल हो रहे हैं उसमें आपको 6 टू 8 जो आपका जूनियर का पेपर है उसमें आपको सब्जेक्ट Choose करना होता है, या तो आप सोशल साइंस लेंगे या फिर आप उसमें मैथ्स और साइंस लेंगे। तो इनमें से हमें क्या Choose करना है, कैसे Choose करना है, बहुत सारे स्टूडेंट्स का यहाँ पर डाउट था। तो यहाँ आपको इस वीडियो से चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो गलत सब्जेक्ट बिल्कुल भी Choose मत करें, इस वीडियो को पूरा देख लें और जितने भी लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर दबाएं। यहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारा Instagram, Telegram और नीचे यहाँ से आप बुक्स को परचेज कर सकते हैं जिसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए यहाँ पर वेरी इंपॉर्टेंट जो हमारा टॉपिक है डिस्कशन है उस पर क्या बात है कि 6 टू 8 में आपको एक सब्जेक्ट अपना Choose करना पड़ता है जो कि 60 मार्क्स का होता है। कैसे Choose करना है, आपने beled में अगर आप बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी में हैं तो सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर में कुछ Optional Subject Choose किया होगा। अगर आपने हिंदी और इंग्लिश लिया है तो आपको Choose करना है सोशल साइंस जो कि आर्ट सब्जेक्ट है आपका। हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस या इकोनॉमिक्स अगर आपने लिया है तो भी आप सोशल साइंस से करेंगे। अगर आपने यहाँ पर फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स और बायो लिया है तो आपको साइंस और मैथ्स यहाँ पर ऑप्ट करना पड़ेगा। कुछ स्टूडेंट्स का डाउट है कि अगर हमने हिंदी और इंग्लिश लिया तो हम स्पेसिफिकली क्या लेना है, तो आपको हिंदी और इंग्लिश में आप में आते हैं सोशल साइंस वाला सेक्शन आपको जाना है। ये मत करिएगा बिल्कुल भी कि Hindi, English, history, geography, political और इकोनॉमिक्स लेने के बाद आप साइंस और मैथमेटिक्स को Choose करें, ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है because ये चीज़ आपकी वैलिड नहीं होगी आगे जाकर, ठीक है। इसलिए बेहतर है कि अगर आपको रिजेक्शन मिले उससे पहले ही आप अपना फॉर्म को करेक्ट भरें। जिन्होंने अभी फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायो ली है उनको साइंस और मैथमेटिक्स पढ़ना है, जिसमें 30 क्वेश्चंस आपको साइंस के मिलेंगे और 30 क्वेश्चंस आपको मैथ्स से मिलेंगे। और सोशल साइंस में आपको सारे history, geography, political, economic science, economics, ठीक है, करंट अफेयर्स, ये सब सारी चीज़ें आपको सोशल साइंस में मिलेंगी जो, जो कि टोटल 60 मार्क्स का आता है। ये तो हो गया बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी। प्लस एलयू के लिए हम बात करें, लखनऊ यूनिवर्सिटी के लिए, जिनका सेकेंड ईयर में ही उन्हें दो ऑप्शनल Choose करने पड़ते हैं। तो I hope आप सबने ग्रुप ए और ग्रुप बी में से सेम साइड का सब्जेक्ट Choose किया होगा। दोनों में से आपने या तो सोशल साइंस या तो आपने साइंस का सब्जेक्ट Choose किया होगा। अगर आपने साइंस किया है दोनों सेक्शन से तो आपको आगे जाके साइंस एंड मैथमेटिक्स लेना है। और अगर आपने दोनों ग्रुप से आर्ट सेक्शन Choose किए हैं, जैसे कि एक में आपने हिंदी किया हो या दूसरे में आपने हिस्ट्री किया हो, as per the availability of the subjects, उस हिसाब से आपको यहाँ पर सोशल साइंस लेना है। I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा और चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी कि किस तरीके से आपको यहाँ पर अपने ऑप्शनल Choose करने हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक चीज़ है, यहाँ पर ध्यान रखें इस चीज़ का। आराम से अपने Optional Subject को Choose करें। कोई भी डाउट है नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।
पर फॉर्म को गलत बिल्कुल भी मत भरें, ठीक है। सो ये था video guys. Telegram channel guys हमारा ज्वाइन कर लीजिए। फ्री नोट्स एंड अपडेट्स के लिए नीचे आपको जो कमेंट सेक्शन है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स है वहाँ पर लिंक मिल जाएगा। एंड बहुत इंपॉर्टेंट है हमारा beled.in/store। यहाँ पर आप BELED की बुक्स ले सकते हो, हिंदी इंग्लिश दोनों ही मीडियम्स में। अपने कॉलेज यूनिवर्सिटी के लिए आपको टाइप क्या करना होगा गूगल पे beled.in/store तो आपको स्टोर खुल जाएगा, वहाँ से आप अपना ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं और कोरियर के थ्रू आपके घर तक पहुंच जाएगा। लिंक्स दोनों के नीचे अवेलेबल हैं, कमेंट सेक्शन में भी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी। दोस्तों गाइस ये वीडियो लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को एंड शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। फॉर्म को गलत बिल्कुल भी मत भरें, एक बार ज़रूर पूछ लें, उसके बाद ही आप फॉर्म को अप्लाई करें, ठीक है। तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, वीडियो को शेयर करें। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में guys, till then take care, all the best and bye bye.